हेलो एवरीवन, मैं Dr. Ramesh kumar आपके अपने यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, मैं आज एक ऐसी बीमारी के बारे में आपसे बात करने जा रहा हूं जो 40-45 के बाद मैक्सिमम 60 से 70% आदमी को हो ही जाता है। बीमारी का नाम है आपका प्रोस्टेट। प्रोस्टेट दोस्तों एक ऐसी बीमारी है जो मैक्सिमम 40-45 साल के बाद ही ये बीमारी होता है। इसमें आपका पेशाब के नली में मांस हो जाता है, जो मांस बढ़ जाता है वो पेशाब को रोकने लगता है, पेशाब करने में तकलीफें होती है। इसमें पेशाब जो होता है रुक जाता है और पेशाब करने के समय जलन होता है, दर्द होता है और पेशाब लगता है लेकिन जाने पर पेशाब होता नहीं है, धार से पेशाब होता नहीं है। बैठने पर आपको बूंदा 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 पेशाब होगा, पेशाब क्लियर नहीं होता है। फिर पेशाब लगा जाइएगा तो बूंदा बूंदा पेशाब होता है। इसमें तकलीफ बहुत ज़्यादा होती है और ये होम्योपैथ से ही बिल्कुल ठीक होता है। ये इसका इलाज एलोपैथ में हैले नहीं है, अंग्रेजी medicine में इसका कोई इलाज नहीं है। अंग्रेजी medicine में इसका ऑपरेशन इलाज है, लेकिन होम्योपैथ ऐसा कुछ medicine है जो प्रोस्टेट को बिल्कुल ही ठीक कर देता है। इसमें दो तीन medicine के बारे में आपसे हम चर्चा करेंगे जो प्रोस्टेट को बिल्कुल ही ठीक कर देता है। इसमें फर्स्ट medicine का नाम है सबल सरेटा क्यू। सबल सरेटा दोस्तों एक ऐसी दवा है जो प्रोस्टेट के लिए रामबाण है। इसका सिम्टम होता है जलन होना, पेशाब में दर्द होना, बार बार पेशाब लगना लेकिन जाने पर पेशाब होता नहीं है, पेशाब के नली में मांसा जो है बढ़ जाता है और पेशाब को रोकने लगता है, पेशाब करने में तकलीफ होती है। जो सबल सरेटा क्यू पावर को अगर ज़्यादा तकलीफ है तो 10-10 बूंद आधा कप पानी में डालकर हर दो-दो घंटा पर लीजिए। 1 से 2 दिन के अंदर में प्रोस्टेट को कम कर देगा और पेशाब को क्लियर कर देगा। और दूसरी medicine का नाम है आपका कैंथलिस क्यू। कैंथलिस क्यू दोस्तों एक ऐसी medicine है जो प्रोस्टेट में बहुत ही अच्छा काम करता है। इसका सिम्टम है दोस्तों पेशाब में जलन होना, पेशाब करने के समय जलन होना, पेशाब के पहले जलन होना, पेशाब करने के बाद तक जलन होना, ये कैंथलिस का प्रमुख सिम्टम होता है।
ये इस दवा को कंटिन्यूअस दो तीन चार सप्ताह चलाना पड़ेगा, बिल्कुल ही ठीक हो जाता है। अगर ज़्यादा तकलीफ है तो इसको दो दो घंटा पर दस दस बूंद आधा कप ताज़ा पानी में डालकर लीजिए, ये जलन को बहुत जल्द ही आराम कर देता है। और दोस्तों तीसरी medicine का नाम है हमका तेरे बिंट थर्टी पावर का। तेरे बिंट दोस्तों एक ऐसी दवा है जो प्रोस्टेट के लिए बहुत ही अच्छा काम करता है। इसका सिम्टम होता है पेशाब लगता है लेकिन होता नहीं है, लग, लगता है पेशाब करने जाइए तो उसमें बूंदा बूंदा की तरह दस पंद्रह बूंद थोड़ा थोड़ा पेशाब हुआ फिर रुक जाता है। आदमी को तकलीफें बहुत ज़्यादा होती है, पेशाब में जलन होता है, पेशाब लगता है लेकिन उतरता नहीं है। उसमें तेरे बिन थर्टी पावर का बहुत अच्छा काम करता है, तुरंत ही ठीक कर देता है। अगर ज़्यादा तकलीफें है, जलन हो रहा है, बूंदा बूंदा पेशाब हो रहा है, पेशाब के थैली पूरा भरा हुआ है और पेशाब उतर नहीं जा रहा है, तो उसमें तेरे बिन थर्टी पावर का एक एक घंटा पर खाइए, पेशाब को बिल्कुल ही उतार देगा। अगर दोस्तों ये तीनों medicine को कंटिन्यू अगर दो तीन महीना तक चला दीजिए तो प्रोस्टेट को ये बिल्कुल ही जड़ से ख़त्म कर देता है। और याद रखिए कि इससे में होम्योपैथ दवा से ही ये मतलब आपको।